तो दोस्तों, जैसे हम और आप जानते हैं कि Bharat ने G20 summit 2023 को सफलतापूर्वक पूर्ण किया और इसमें कई सारे मुद्दों पर बातचीत हुई और कई महत्वपूर्ण निर्णय भी लिए गए। लेकिन इसी के दौरान एक ऐसी चीज़ भी हुई जो इनमें बाधा डाल सकती थी और दुनिया के बड़े बड़े देशों के लिए सुरक्षा संकट का मामला भी बन सकती थी। ये घटना G20 के पहले दिल्ली के Chanakyapuri में स्थित Taj Palace Hotel की है, जिसमें होटल के स्टाफ को पहले पहुंचे एक Chinese delegate ने काफ़ी दुविधा में डाल दिया। G20 summit के लिए china के प्रीमियर आए थे और उनके साथ कई और Delegates भी Bharat में उपस्थित थे। इनमें से सबसे पहले पहुंचे एक चीनी डेलीगेट को जब Taj Palace Hotel के security द्वारा अपना लगेज चेक करवाने को कहा गया, तब उन्होंने एक बैग चेक करवाने से इनकार कर दिया। कुछ समय तक रिक्वेस्ट करने के बाद भी जब चीनी डेलीगेट नहीं माने तो security ने उनको वहीं पर रोक रखा। इसके बाद उस डेलीगेट ने चाइनीज़ एम्बेसी को कांटेक्ट किया और वहां का रुख करते हुए चले गए। इससे काफ़ी तनावपूर्ण वातावरण खड़ा हो गया था और ये आशंका लगाई जा रही है कि उस बैग में जासूसी गैजेट हो सकते हैं, लेकिन उनके वहां से जाकर चाइनीज़ दूतावास में आश्रय लेने के बाद कोई भी स्पष्टीकरण इस बात को लेकर अभी तक नहीं मिल पाया है। उनके बाद कई और Chinese Delegates भी आए थे उसी होटल में और किसी ने भी कोई भी आर्ग्यूमेंट किए बिना अपने बैग्स और अपना पूरा लगेज चेक करवाया। अभी तक उस घटना और इस शंकास्पद बैग को लेकर china की ओर से कोई बयान नहीं आया है। हो सकता है कि हमारे वहाँ जो एक राजनीतिक पार्टी है जिसने china में अभी सत्ता में बैठी सीसीपी यानी कि करप्ट कम्युनिस्ट पार्टी के साथ डॉक्यूमेंट साइन किए थे 2008 में, उनके पास शायद इसका उत्तर हो या फिर china की ओर से वे कुछ स्पष्टीकरण दे। यह सिर्फ राष्ट्रीय ही नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला है, क्योंकि वहां पर पूरी दुनिया के दिग्गज नेता आए थे और ऐसा कृत्य उन सभी देशों की गोपनीयता और सुरक्षा के लिए एक बड़ा ही संगीन मामला हो सकता था। हम India Strikes की team, hotel Taj Palace के स्टाफ और ख़ास करके उनकी security डिपार्टमेंट को धन्यवाद करना चाहते हैं कि उन्होंने पूरी निष्ठा से अपना कर्तव्य निभाया और चूक नहीं होने दी। अगर आप हमारी बात से सहमत हैं तो नीचे कमेंट में उनको धन्यवाद कहना ना भूलें। India Strikes, अगली खबर आने तक जुड़े रहें। Jay Hind.